तो 5G में आने वाले वोल्टेज बहुत ज़्यादा है। ये देखिए इतने सारे वोल्टेज आपको मिल रहे हैं। आपको हर एक वोल्टेज चेक करना पड़ेगा, उसकी लाइन को ट्रेस करना पड़ेगा कि वो कहाँ से आ रहे हैं और तभी आपका काम होगा।
वन पॉइंट टू और ये आप
यहाँ पे चेक करना है, एक वोल्टेज यहाँ पे मिलना चाहिए ये, और एक वोल्टेज यहाँ मिलना चाहिए 1.2 इस कैपेसिटर पे, और एक वोल्टेज यहाँ मिलना चाहिए 1.8।
ये यहाँ पर इसका सो बेसिक
इसका प्राइमरी आरएक्स सेक्शन है, ये इसका डीआरएक्स है, डाइवर्सिटी रिसीविंग सेक्शन, ये इसका ट्रांसमिटिंग सेंसर सेक्शन है। यहाँ पर आरएक्स ठीक है।
डब्ल्यू टी आर है, ठीक है।
अब मेरे को ये मत बोलना कि सर आप इसको डब्ल्यू टी आर क्यों बोल रहे हो, ये तो मीडियाटेक का सेट है, डब्ल्यू टी आर क्वालकॉम में होता है सर। भैया मेरे ऐसा है कि मैं तुम्हारी लैंग्वेज बोल रहा हूँ, क्योंकि अक्सर मैंने जो नए लड़कों से या हम बात करते हैं कि जब भी, भी हम ऐसे स्टूडेंट से बात करते हैं जिनको कोई भी टेक्निकल नॉलेज या कहीं से भी इंस्टीट्यूट से पढ़ कर नहीं आते, तो या किसी गेले इंस्टीट्यूट से आते पढ़कर, सो वो जनरली हर आईसी को W T R W T R बोलते हैं, क्योंकि उनका टीचर।
हम सुनते हैं सिर्फ अपनी जिद की। जिद है मेरा फितूर, जिद है मेरा गुरूर, जिद है मेरी जुर्रत।
So hi my YouTube family, कैसे हैं आप सभी लोग। दोस्तों आज मैं आपके लिए नेटवर्क सेक्शन का फिर से एक अजूबा अनोखा वीडियो लेके आया हूँ और ये वीडियो है इस बार 5G section पे है। जी हाँ, बट मैं यहाँ पे फिर भी सिर्फ और सिर्फ अभी फ़िलहाल मैंने बोला ना, मैंने एक सीरीज चालू की है यार। मैंने सोचा कि यार छोटे छोटे वीडियो डालूंगा, ज़्यादा जल्दी समझ में आएगा। एक घंटा दो घंटे का वीडियो डालूंगा, सो जाओगे, वीडियो बंद कर दोगे, कोई मतलब के बचेंगे नहीं, सिर्फ आ, और दूसरी कैटेगरी के लोग देखेंगे और आप लोगों को कोई फ़ायदा होगा नहीं, कुछ मतलब निकलेगा नहीं। तो मैंने सोचा छोटे छोटे वीडियो बनाना चालू करूं। दोस्तों अभी मैंने वीडियो बना रहा हूं, आप नोटिस कीजिएगा पोको के M3 Pro जो एक 5G मॉडल है, इसमें मीडियाटेक का प्रोसेसर लगा हुआ है 6.8। अगर हम बात करेंगे इसमें, जैसे मैंने बताया ना कि तीन तीन चार चार पाँच पाँच पावर आईसी लगी है, सो वैसे ही हम पाँच पाँच पावर आईसी वाले एक सर्किट में यहाँ पर हम चेक कर रहे हैं Poco M3 Pro 5G model के प्रो के नेटवर्क सेक्शन के वोल्टेज के बारे में, उसकी वोल्टेज की कॉन्फ़िगरेशंस, इसकी बेसिकली आपको नेटवर्क सेक्शन में क्या वोल्टेज देखने को मिल सकते हैं। ये एक वीडियो एक उदाहरण के तौर पे होगा जहां मैं आपको बता सकता हूं कि अगर आपके पास ये सेट आए तो आप इसका डायग्राम प्रैग्माफिक्स में खोल के, आप इसका डायग्राम प्रैग्माफिक्स में खोल के आप इसको आ, इसके सारे वोल्टेज को चेक कर सकते हैं। बट आपको नहीं पता कि कैसे चेक करना है तो यही वीडियो मैं इसलिए बनाया है कि आप इसको आ, इस वीडियो के रेफरेंस से इसको चेक कर सकते हैं और अपने फ़ोन के वोल्टेज बना अपने फ़ोन को ये चेक कर सकते हैं कि मेरा कौन सा वोल्टेज कहाँ से किधर से आ रहा है। और बेसिकली तो अभी वोल्टेज की रिक्वायरमेंट क्यों आपको क्या कैसी पड़ेगी उसके लिए मैं डेडिकेट वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि मीडियाटेक के लिए कुछ खास मैंने सोच के रखा हुआ है आरएफ सेक्शन के लिए, या फिर बात करें उसके मीडियाटेक का जो हमारा ट्रांस रिसीविंग सेक्शन है उसके लिए मैंने खास सोच के रखा है कि एक अलग कोई वीडियो आपको दूंगा।
यहाँ पे मैं बात करता हूँ दोस्तों, यहाँ पर आपका जो आरएफ सेक्शन है, पहले मैं आपको आरएफ सेक्शन दिखाना चाहूँगा। पीसीबी में एक आरएफ सेक्शन का लुक, पीसीबी के अंदर लेआउट में आरएफ सेक्शन का लुक कीजिए। ये है M three pro five G model, जहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर देखिए एक पीएफओ आपको ये दिखाई देगा। अब इसको पीएफओ बोल लो, आरएफ बोल लो, ये अपनी अपनी नॉलेज है, ठीक है। बेसिकली आप देखो टेक्निकली आरएफ भी बोल लेते हैं, वैसे फोर जी पीएफओ को हम आरएफ बोलते हैं और डब्ल्यूटीआर जो हम उसका उसका नाम होता है ट्रांससीवर वाले ट्रांससीवर। तो बेसिकली यहाँ पर डब्ल्यूटीआर नहीं लगी है, यहाँ जो इसका लगा है ट्रांससीवर, जिसका हम नंबर बोलते हैं मीडियाटेक के, सो इसका नंबर भी हम जानेंगे। यहाँ पर भी आप देखिए नेटवर्क सेक्शन है, यहाँ पर भी। तो ये नेटवर्क सेक्शन काफ़ी लेंदी होते हैं और अभी 5G category में तो और लेंदी बना दिया गया है। मतलब आप वहाँ देखें तो दो दो पीएफओ, एक आपको लंबी चौड़ी, एक लंबी और एक चौकोर। अब यहाँ पे आपको ऐसी लंबी लंबी दो दो तीन तीन पीएफओ देखने को मिलेगी। सो अभी क्या है तो ये समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फिलहाल मैं आपको मेन ट्रांससीवर के वोल्टेज सेक्शन समझाना चाहता हूँ। सो ये आपका मेन आपका आर एफ आई सी है, या तो हम इसको I F I C भी बुला सकते हैं, या मैं इसका बोल सकता हूँ आपकी भाषा में कि मेरा ये फ़ोन का डब्ल्यू टी आर है, मेरा फ़ोन का ये डब्ल्यू टी आर है, ठीक है। अब मेरे को ये मत बोलना कि सर आप इसको डब्ल्यू टी आर क्यों बोल रहे हो, ये तो मीडियाटेक का सेट है, डब्ल्यू टी आर क्वालकॉम में होता सर। भैया मेरे ऐसा है कि मैं तुम्हारी लैंग्वेज बोल रहा हूँ, क्योंकि अक्सर मैंने जो नए लड़कों से या हम बात करते हैं कि जब भी, भी हम ऐसे स्टूडेंट से बात करते हैं जिनको कोई भी टेक्निकल नॉलेज या कहीं से भी इंस्टीट्यूट से पढ़कर नहीं आते, तो या किसी गेले इंस्टीट्यूट से आते पढ़कर, सो वो जनरली हर आईसी को W T R W T R बोलते हैं, क्योंकि उनका टीचर भी हर आईसी को डब्ल्यू टी आर कहता है। वो कहते हैं जियो में भी डब्ल्यू टी आर है, वो कहते हैं पोको शाओमी में भी डब्ल्यू टी आर है, ओप्पो में भी डब्ल्यू टी आर है, वो आईफोन में भी डब्ल्यू टी आर बता देंगे। हर आर उनका आर एफ का नाम ही डब्ल्यू टी आर है, क्योंकि उनको ऐसा पता चल गया है। सो अगर मैं बात करूंगा, ये मेरा डब्ल्यू टी आर नहीं है, ये मेरा ट्रांससीवर है, ठीक है। तो प्लीज़ अपने आप को करेक्शन कीजिएगा। अब यहाँ पर इसी ट्रांससीवर के कुछ वोल्टेज मैं आपको बताना चाहूँगा। अच्छा, इसको कन, इसको मतलब कंपेयर करने के लिए मैं डब्ल्यू टी आर के इसके वोल्टेज को मैं कंपेयर करूँगा एक पुराने मीडियाटेक के सेट के साथ। तो सबसे पहले देखो, एक सिक्स ए का सेट भी ओपन करता हूँ ताकि आपको ना एक क्लियरिटी हो कि पहले और आपके में कितना अंतर है। तो देखिए, एक सिक्स ए का खोला, सिक्स ए का मैं क्यों खोल रहा हूँ दोस्तों, क्योंकि सिक्स ए में भी मीडियाटेक का सीपीयू लगा हुआ है six seven six two V. So I think, तो अगर मैं इसका खोलूँ और इसके साथ पहले इसको देख लूँ कि इसमें कितने वोल्टेज है, उसके साथ देखूँ कि अभी नए 5G में कितने वोल्टेज हैं, तो लोगों को क्या है कि क्लियरिटी हो जाएगी। क्योंकि लोगों को लग रहा है कि 5G के लिए कुछ अलग ही मॉड्यूलेटर लगाया जा रहा है, अलग ही कोई 5G IC या सर्किट है। हाँ, हार्डवेयर को अपग्रेड किया गया है, ये ज़रूरी है। और क्वालकॉम में मॉड्यूलेटर एक 5G modem H D X I C लगी गई है, एच डी एक्स जिसको हम बोलते हैं आईसी लगाया गया है, जो कि मॉडम के तौर पे काम कर रही है। सो, फिलहाल मैं एक सिक्स से भी ओपन कर लेता हूँ।
और सिक्स से ओपन करके मैं आपको दोनों के वोल्टेज को एक बार कंपेयर कर लेता हूँ, तो आपको क्लियरिटी हो जाएगी कि हाँ सर अभी इसमें इतने चार वोल्टेज आते हैं, इसमें आठ हो गए हैं, ठीक है। सो, uh, मैंने देखा है 5G में तो काफ़ी सारे वोल्टेज आ रहे हैं और अलग अलग पैरामीटर्स पर वोल्टेज आ रहे हैं। सिक्स ए में तो अगर हम बात करेंगे, ये मेरा यहाँ पर इसका ट्रांससीवर लगा हुआ है, आप नोटिस कीजिए ये, और अगर मैं इसको डबल टिक करूँगा तो ये मेरा ट्रांससीवर यहाँ पर आ गया है। सो, फिलहाल मैं अगर इसकी बात करूँगा, नोटिस कीजिएगा यहाँ पर जो मेरा ट्रांससीवर लगा हुआ है दोस्तों, मैं अगर ये ब्लॉक डायग्राम के थ्रू भी बताऊं तो मेरा ट्रांससीवर यहाँ पर ये लगा है, नोटिस कीजिए ये। सो ये मेरा ट्रांससीवर लगा हुआ है, ये मेरे इसका भी डब्ल्यू टी आर है six one double seven small M. So अगर मैं यहाँ पर इस आई सी की बात करूँ तो, और इस आई सी पर अगर मैं आपको लेके जाऊँ यहाँ पर, तो चलिए इस आईसी पर लेके जाते हैं। तो देखिए दोस्तों ये आईसी यहाँ पर आ गई है। सो आइए तो आइए हम बात करते हैं इस सेक्शन में जो हमारे वोल्टेज के रेफरेंस लाइन है या इसको जो मिलने वाले इनपुट वोल्टेज है वो कौन कौन से हैं, सो कितने वोल्टेज हैं। सो आप नोटिस कीजिए, आपको वोल्टेज अगर कहीं पे भी जानना है दोस्तों तो उसकी भी कोडिंग होती है। हालांकि वो कोडिंग के लिए मैं तो अभी फ़िलहाल यहाँ पे थोड़ा हाइड कर रहा हूँ, हालांकि उस कोडिंग को भी मैं बता दूंगा क्या ही है, जब इतना खोल दिया तो क्या ही बचेगा। तो अगर मैं बताऊँ यहाँ पर तो आप देखिए इसमें सेक्शंस यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। ये यहाँ पर इसका प्राइमरी आर एक्स सेक्शन है, ये इसका डी आर एक्स है, डाइवर्सिटी रिसीविंग सेक्शंस, ये इसका ट्रांसमिटिंग सेंसर सेक्शन है। यहाँ पर R X section two, R X section one, transmitting. तो यहाँ पे आप देखिए बी बी लिखा हुआ है, तो ये सब इसका बेस बैंड का सेक्शन है। आप नोटिस कीजिए क्यों, क्योंकि इसमें बेस बैंड आई सी भी है। खैर, और ये आपका डिडक्शन लाइन है, जो आपका ये ये लाइन भी बहुत प्रॉपर तरीके से सही होनी चाहिए। ये आपकी एक्सो की लाइन है जिससे आपकी फ्रिक्वेंसी मिलती है इसको 26 मेगाहर्ट्ज़ की, ठीक है। यहाँ पे देखिए इनेबल बीबी, बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आ रही है। क्लॉक सिग्नल है, अगर ये लाइन भी, अगर ये वाली जी फोर वाली लाइन भी ओपन हो जाएगी तो आपका बेसमेंट चला जाएगा। और अब बात करेंगे यहाँ पे देखिए बी एस I, यहाँ पर आपको एक line R F E B S I line यहाँ पे दी हुई है, ये डाटा की लाइन हमारी हुई। और यहाँ पर आप बात करेंगे तो ये लाइन हमारी वी डी डी है जो हमारी वोल्टेज की लाइन होगी। सो अगर मैं इस वोल्टेज वाली लाइन पे आपको थोड़ा सा बताऊँ, उसके बाद में मैं 5G वाले सेट पे ले जाता हूँ। सो आप नोटिस कीजिएगा यहाँ पर ये है सिक्स ए के लिए। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो एक वोल्टेज आपको ये मिलेंगे यहाँ पर 1.8 और एक वोल्टेज आपको ये मिलेंगे 1.2। यहाँ पे चेक करना है, एक वोल्टेज यहाँ पे मिलना चाहिए ये, और एक वोल्टेज यहाँ मिलना चाहिए 1.2 इस कैपेसिटर पे, और एक वोल्टेज यहाँ मिलना चाहिए 1.8। सो बेसिकली ये वोल्टेज आपको मिलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर ये वोल्टेज आपको नहीं मिलेंगे तो फिर आपका नेटवर्क नहीं आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर अगर मैं कैपेसिटर को धोरूँ तो मैं बहुत आसानी से अपनी आईसी के पास ये कैपेसिटर ढूंढ सकता हूँ। बस मुझे करना ये होगा कि मुझे इस लाइन पे लगे कैपेसिटर को यहाँ पर आ, अगर आपके पास प्रैग्मा फिक्स या बोर्नियो है तो आप इसको लाइन पे लगे कैपेसिटर को केवल टच करेंगे तो आपको ये कैपेसिटर देखने को मिल जाएगा। तो आप जैसे कि इस आईसी के पास यहाँ पर इस कैपेसिटर पे आपको ये वाले वोल्टेज चेक करना है 1.8। सो दोस्तों यहाँ पर आपको 1.8 वोल्टेज आने चाहिए। और अगर मैं बात करूँ इस कैपेसिटर पे आपको चेक करना है 1.2 वोल्टेज। सो इस तरीके से आप देखिए यहाँ पर जो हमारा पहला भी 4G का सेक्शन होता होता था वो इस तरह के वोल्टेज बना दिए जाते थे, जिस पे आप देखेंगे 1 2 3 4 5, तो 1.8 और 1.2 करके 5 वोल्टेज अलग अलग लाइन पे अलग अलग आ रहे हैं, जिसमें से 1.8 की बात करूंगा तो 1 2 और 3, जिसमें से 3 1.8 और 2 1.2 वोल्टेज आते हैं। अगर मैं बात करूं अब यही सेक्शन आपके 5G में क्या है, यही सेक्शन आपके 5G में क्या है, क्योंकि अभी मैंने 4G में बताया था, अब मैं आपको 5G में बताने वाला हूं। सो नोटिस कीजिएगा, 5G के आईसी को भी थोड़ा सा घुमा लेते हैं यहाँ पर छोटा करके, ये देखिए। सो यहाँ पर ये है 5G। तो दोस्तों ये है, और यहाँ पर जो आईसी आपको देखने को मिलेगी वो आईसी आपको देखने को मिलेगी 6190 कैपिटल एम, और आप देखिएगा वहाँ पे स्मॉल था बट नंबर भी कुछ अलग था। तो चलिए इस आईसी को थोड़ा सा अगर हम चेक करें, इस आईसी में आपको क्या देखने को मिलेगा, तो आइए इसको थोड़ा सा जूम करते हैं और देखिए। सो यहाँ पे आप देखिए, यहाँ पे DRF यहाँ पे सेक्शंस हैं, ये देखो ये ABD, ये सारे वोल्टेज के सेक्शन हैं। यहाँ पे आप देखिए मिपी की लाइन है जो प्रोटोकॉल से हमें यहाँ पे देखने को मिलेंगे, ये RX section है, ये सारी चीज़ें ग्राउंड यहाँ पे दी हुई हैं। और अगर यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलेगा इस आईसी के पास, देखिए ये हमारे सारे RX middle band, low band, ये सारे यहाँ पर, और ये इनका डाटा है, ये सारी लाइनें ग्राउंड हैं, और यहाँ पर भी सारी लाइनें ग्राउंड दी हुई हैं। यहाँ पर आप देखेंगे तो RF ट्रांसमिटिंग यहाँ पर आपको दिखाई देगी, और यहाँ पे आप देखेंगे तो यहाँ पर BP BP line, ये ये देखिए BP BB, ये आपका बैंड लाइन है जो B three B three B thirty nine, दो बैंड आपको यहाँ पर आ रहे हैं, ये रिसीव कर रहा है और अलग है। खैर हम बात करते हैं दोस्तों, हम बात करते हैं 5G sections के कुछ वोल्टेज की। सो वोल्टेज में आप देखिए कि इतने सारे वोल्टेज आपको यहाँ पर मिल रहे हैं। तो अगर आप नोटिस करेंगे तो 5G में आने वाले वोल्टेज बहुत ज़्यादा है। ये देखिए इतने सारे वोल्टेज आपको मिल रहे हैं। आपको हर एक वोल्टेज चेक करना पड़ेगा, उसकी लाइन को ट्रेस करना पड़ेगा कि वो कहाँ से आ रहे हैं, और तभी आपका काम होगा। और ये आप स्कीमेटिक के बिना नहीं कर सकते। हालांकि अगर आपके पास स्कीमेटिक नहीं है तो भी उसके बहुत सारे तरीके हैं करने के, पर वो चीज़ों को सिखाया जाता है। तो उसके लिए इंस्टीट्यूट जाइए, जो भी आप जिस भी इंस्टीट्यूट में जाना चाहते हैं आपकी मर्जी है। आपको इंस्टीट्यूट में जाने के लिए बड़ा सा इंफ्रास्ट्रक्चर चाहिए, सोने के लिए बेड चाहिए, मसाज चाहिए, तो आप किसी भी इंस्टीट्यूट में जा सकते हैं। अगर आपको पढ़ना है, आपको नॉलेज चाहिए, तो फिर आप ऐसे इंस्टीट्यूट में जाइए जो आपको नॉलेज दे रहा है और 10 से 12, 12 से 14 घंटे आपको एक स्टूल में बिठाकर आपको वो नॉलेज दे रहा है जो आपको जीवन में कहीं नहीं मिलेगा।
सो, आप देखिए ये सारे वोल्टेज हैं, जैसे यहाँ पर आप देखिए 1.8, 1.8, 1.2, 1.8। सो नोटिस करो यहाँ पर भी वही वाले 1.8, जैसे 1 2 3 4, और यहाँ पे वी आई ओ एक 1.8 वोल्टेज भी यहाँ पे ऐड हुआ है। और यहाँ पे देखिए D B D D point eight. So basically यहाँ पर ये लाइन यहाँ पर दी जा रही है। सो आप देखो नोटिस करो ये लाइनें आपको आना चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल आपका ये 1.8 वोल्टेज चेक करना है तो आपने इस लाइन को डबल टिक किया। अब इस लाइन को डबल टिक करने के बाद आप इसके बाद आगे बढ़े और आप देखिए यहाँ पे एक सेंसर पैड दिया हुआ है, तो यहाँ तो वोल्टेज चेक होगा नहीं, तो आपको इस कैपेसिटर में वोल्टेज चेक करना है। जैसे ही मैं इस कैपेसिटर को टच करूँगा तो मुझे यहाँ पर देखिए 1.8, 1.8, 1.8 सारे 1.8 आपस में जुड़े हुए हैं। सो बहुत सारे जो लाइनें हैं वो आपस में जुड़ी हुई हैं, तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि कौन कौन सा जुड़ा है। पर ये अगर मान लीजिए इस लाइन पे फॉर एग्जांपल इस लाइन पे 1.8 वोल्टेज नहीं मिल रहा है, सो ये जो आपका सेंसर पैड है, बेसिकली पैड है, पैड डिफरेंस है, मतलब एक मिड लेयर है, ये ब्रेक हो गई है, तब आपको इस कैपेसिटर से निकाल के उस लाइन तक वोल्टेज देना पड़ेगा, ठीक है। तो अगर मैं बात करूं ये कैपेसिटर आपको देखिए, ये कैपेसिटर आपको कहाँ देखने को मिलेगा, तो ये कैपेसिटर आपको इसी आरएफ के बगल में यहाँ पर देखने को मिलेगा, मतलब यहाँ पर आपको 1.8 वोल्टेज देखना है। सो ऐसे ही करके आपको अपने वोल्टेज फाइंड आउट करने हैं दोस्तों। यहाँ पर अब देखिए जैसे हम यहाँ पे देखेंगे 0.8 वाला वोल्टेज, ये वोल्टेज कहाँ है, और ये वोल्टेज के लिए एक कैपेसिटर यहाँ पे दिया हुआ है। तो देखिए ये कैपेसिटर आपको देखिए यहाँ पर ऊपर में टॉप में मिलेगा, तो यहाँ पे आपको देखना पड़ेगा कि आपको यहाँ पे 0.8 वोल्टेज आ रहे हैं कि नहीं आ रहे हैं, ठीक है। और इसके बाद में देखिए बहुत सारे, ये 1.2 वाला वोल्टेज है, तो यहाँ पर इस कैपेसिटर में आप देखेंगे कि यहाँ पे 1.2 वोल्टेज आ रहे हैं। ऐसे ही करके आप इसको एक एक करके वोल्टेज चेक करना पड़ेगा। अगर आप बोर्नियो को नहीं समझ पा रहे हैं तो मुझे नीचे कमेंट करो कि सर बोर्नियो से नेटवर्क सेक्शन को एक बार एक्सप्लेन कर दीजिए कि कहाँ कैसे वोल्टेज चेक करना है। सो ये वाला भी मैं आपके लिए बना दूंगा और कोशिश करूँगा कि कम समय में ज़्यादा ज्ञान दे सकूँ। तो इस वीडियो को मेरे मेहनत को और आपकी नॉलेज के लिए, मेरी नॉलेज के लिए जो आप तक पहुँचाया उसके लिए एक लाइक कमेंट तो बनता है। थर्मिस्टर अभी तक कोई यूट्यूब में नहीं बताया होगा।
क्या नाम है आपका?
संतोष।
अभी आप क्या करने वाले हैं?
उसका सीपीयू निकाल रहा हूँ।
कौन सा फ़ोन है ये?
M I Y Y one.
Y one है ये। तो अभी आप इसका सीपीयू निकालने वाले हैं।
सबसे नंबर वन इंस्टीट्यूट। Thank you दोस्तों।